भारत और दक्षुन अफ्रीका की बीट कल से टीट्वंडी सिरीज का आगाज होगा उससे बहले दक्षुन अफ्रीका ने बयान बाजी कानी शुरू कर दी दक्षुन अफ्रीका के पूर वोल राउंडर लॉस्ट क्लूंजर ने टीम इंडिया के विकेट कीपर बल्लेबाज रिशब पंद को जबरदस प्रतीबा वाला खिलाडी बता दिया उन्होंने पंद को सला देते हुए कहा किस विकेट कीपर बल्लेबाज को परदर्शन में निरंतरता बरकरार रखने के मद्दे नजर खुद के बजाय अन्ने की गलतियों से सीख लेनी चाहिए क्लुंजर को लगता है कि टीम इंडिया के खिलारी पंद की काबलियत देखते हुए वंडे में 22.90 और T20 में 21.57 का बल्लेबाजी ओसत बैतरी नहीं दिखता लेकिन ये दिखाता है कि वे समय से आगे चल रहे हैं गोर्तलब है कि दक्षुन अफरी का T20 टीम के बल्लेबाजी कोश की तोर पर 48 साल की क्लुंजर इस समय भारत में हैं क्लुंजर ने कहां मेरे लिए बताना काफी मुश्किल होगा लेकिन उसके जैसा भैतरीन खिलारी खुद से आगे बढ़ने की कोशिश करता है क्लुंजर जब दिल्ली की सफेद गेन वाली सीनियर टीम के सलागार थे तब उन्हें पंद की खेल को देखने का मौका मिला उन्होंने कहा उसे खुद को थोड़ा समय देना चाहिए और थोड़ा से समय उसे अपनी परतीभा दिखाने का मौका परदान करेगा लोग सोचते हैं कि खिलाडी अधिक्तक चीज़े अपनी गलतियों से सीखते हैं लेकिन क्लुंजर का मानना है कि अगर खिलाडी अन्ने की गलतियों से सीख लेता है तो ये काफी फायदे मंद साबित होगा ऐसे मैं कहा जा सकता है सीरीज शुरू होने से पहले ही क्लुंजर ने एक बड़ा खुलासा कर दिया अगर आप भी रिशब पन के फैन है तो इस ख़बर पर आप भी अपनी रह रखेगा साथ ही आपके अपने चैनल हेडलाइन से स्पोर्स को भी सब्सक्राइब कीचेगा